अज सुबह से ही तमिलनाडू के मुख्य मंत्री इमके स्टालीन के बेटे उद्यानीदी स्टालीन एक्स हैंडल पे ट्रेंड कर रहे हैं आपको बता दे कि कुछ समय पहले उद्यानीदी स्टालीन ने सनातन धर्म पर बड़ा बयान दिया था ये मामला सुप्रेम कोर्ट तक पहुँच चुका है दरसल उद्यानीदी स्टालीन ने सनातन धर्म की तुलना कोरोना वाइरस, मलेरिया और डेंगू से करते हुए कहा था कि ऐसी चीजों का विरोध नहीं करना चाहिए बलकि उनको उखाड कर फेक देना चाहिए हाला कि उनके इस बयान के बाद उनका एक और बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि भाजपा ने मेरे बयान को तोड़ मरोर कर पेश किया है और फर्जी खबरे फैलाना भाजपा का काम है उनके इस बयान के बाद X-Handle पे एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है जहां लोग उनकी फोटो पर पैर रखते हुए बाहर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं देखिये ये वाइरल वीडियो इस वीडियो में साफ तोर पर नज़र आ रहा है कि लोग आते जाते उद्या निधी स्टैलीन के फोटो को अपने पैरों से कुचल रहे हैं इस वीडियो को देख कर ये साफ जाहिर हो रहा है कि लोग उनके इस बयान का विरोध कर रहे है ये वीडियो सुबह से ही ट्रेंड कर रहा है इस वीडियो को देखकर आपकी क्या राय है हमें जरूर बताएं